Hello students, welcome to my SPD online study channel. दोस्तों देखिए यहाँ पर Physics का Mock Test नंबर 8 कराया जा रहा है। अगर पीछे वाले जो भी Mock Test है अगर आप उसे नहीं देखें या नहीं लगाए हैं तो उसे जाकर ज़रूर से ज़रूर लगाएँ, जिससे आपको आपका स्कोर पता चले। देखिए यहाँ पे जो भी Mock Test कराए जा रहे हैं वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं और सारे NDA का और जो भी प्रीवियस ईयर है सारे क्वेश्चन इसमें इंक्लूड है। तो चलिए हम लोग Mock Test नंबर 8 स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है, किसी सर किसी तरल के धारा रेखीय प्रवाह के अनुदिश किस चिन्ह, इसका आप देखिए बताना है कि ए होगा, बी, सी या डी, इसमें से कौन सा करेक्ट होगा। तो किसी तरल के धारा रेखीय प्रवाह के अनुदिश किसी निश्चित क्षण में समस्त समस्त तरल कणों का वेग एक समान होती है, तरल कण की गति स्थिर बनी रहती है, या किसी निश्चित स्थिति को पार करते हुए समस्त तरल कणों का वेग समान होता है, या तरल कण का वेग अपरिवर्तित रहता है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सी। देखिए सारे ये NDA का क्वेश्चन है, सारा प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है और सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसी तरल के धारा रेखीय प्रवाह के अनुदिश किसी निश्चित स्थिति को पार करते हुए समस्त तरल कणों का वेग एक समान होता है। तो देखिए इसका जो आंसर होगा वो होगा सी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं किसी गतिमान पिंड की गतिज ऊर्जा, देखिए यहाँ पे गतिज ऊर्जा किस प्रकार प्रभावित होती है यदि इस पर किया गया नेट कार्य धनात्मक हो। अगर किसी गतिमान पिंड की गतिज ऊर्जा किसी किस प्रकार प्रभावित होती है यदि इस पर किया गया नेट कार्य यानी धनात्मक हो, तो कार्य जब धनात्मक होगा तो जाहिर सी बात है कि इसका गतिमान पिंड की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। तो इसका आंसर जो होगा वो होगा बी। आप भी वीडियो को पॉज करके खुद से आंसर करेक्ट करने के लिए ट्राई कीजिए, कोशिश कीजिए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन। कोई कण सरल आवर्त, देखिए यहाँ पे सरल आवर्त गति में है, दोलनी कण दोलनी कण के त्वरण से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। तो कोई कण सरल आवर्त गति में है, दोलनी कण के त्वरण से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। तो इसमें देखिए कौन सा है, ए होगा या सदैव वेग के विपरीत दिशा में होता है, या दोलन की आवृत्ति के समानुपाती होता है, जब गति अधिकतम होती है तब यह न्यूनतम होता है, जैसे जैसे स्थिति ऊर्जा बढ़ जाती है यह कम हो जाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सी। जब गति अधिकतम होती है यानी जब वेग इसका अधिकतम होता है तब यह न्यूनतम होता है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सी। कोई कण सरल आवर्त गति में है, दोलनी कण के त्वरण से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। तो जब इसका माध्य स्थिति में आपको पता है कि इसका भी मैक्सिमम होता है, इसलिए यहाँ पे भी जहाँ भी मैक्सिमम होगा यानी जब इसकी अधिकतम गति होगी वहाँ पे उसका त्वरण न्यूनतम होता है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सी।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं फोर नंबर क्वेश्चन, यदि हम किसी आदर्श गैस के लिए अस्थायी ताप पर आयतन V और दाब P के प्रतिलोम अर्थात वन बाई पी के बीच एक ग्राफ आलेखित करें तो इससे बनने वाले वक्र किस प्रकार का होगा। तो देखिए हम लोग को पता है पी वी बराबर एन आर टी, जो समीकरण हमको पता है पी वी बराबर एन आर टी, तो इसमें हम लोग का आयतन जो दिया है भी, भी जो दिया है और पी के बीच हमको ग्राफ दर्शाना है। तो देखिए बोल रहा है यहाँ पे ये हो गया मान लीजिए बी और वन बाई पी के अकॉर्डिंग हम लोग को ग्राफ दर्शाना है। अगर पी का दिखाता, अगर पी के अनुसार दिखाता तो हम लोग का ग्राफ कुछ इस प्रकार होता है, अगर ऐसे पूछता तो हम लोग का ग्राफ कुछ इस प्रकार का होता है। लेकिन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो हम लोग से पूछ रहा है कि वन बाई पी यानी पी के प्रतिलोम के अनुसार हम लोग को दिखाना है, तो भी और वन बाई पी के प्रतिलोम में जो इसका ग्राफ होगा वो सरल रेखा में आएगा। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ए। यदि हम किसी आदर्श गैस के लिए अस्थायी ताप पर आयतन भी और दाब के पी के प्रतिलोम के बीच एक ग्राफ आलेखित करें तो इससे बनने वाला जो वक्र किस प्रकार का होगा, तो सरल रेखीय होगा। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, हम लोग का जो नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा एक कथन सही है, तो इसमें से बताना है कौन सा कथन सही है। तो देखिए चारों ऑप्शन पढ़ना पड़ेगा। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन आपका एक ग्रुप में बहुत सारे पूछे जाते हैं और पूछे भी जाएंगे। किसी माध्यम में ध्वनि तरंगों की गति माध्यम के प्रत्यास्थ गुणधर्म पर निर्भर करती है, न कि जड़त्व गुणधर्म पर। सेकेंड है, किसी माध्यम में ध्वनि तरंग की गति माध्यम के जड़त्व गुणधर्म पर निर्भर करती है, न कि प्रत्यास्था गुणधर्म पर। किसी माध्यम में ध्वनि तरंगों की गति न तो उसके प्रत्यास्थ गुणधर्म पर और न ही उसके जड़त्व गुणधर्म पर पड़ती है। और जो थर्ड डी नंबर जो है वो बोल रहा है किसी माध्यम में ध्वनि तरंग की गति प्रत्यास्थ और जड़त्व दोनों गुणधर्म पर निर्भर करती है। तो इसका जो आंसर होगा वो डी नंबर राइट है। बोल रहा है किसी माध्यम में ध्वनि तरंगों की गति प्रत्यास्थ और जड़त्व दोनों गुणधर्मों पर निर्भर करती है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा डी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है, बताना है इसमें से कौन सा कथन सही है। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन आपके एक्स ग्रुप में बहुत पूछे जाते हैं, जिससे कि टाइम ज़्यादा कंज्यूम होता है और ये ज़्यादा न्यूमेरिकल से भी ज़्यादा इसको फाइंड सही करेक्ट करने में टाइम लगता है, क्योंकि ये न्यूमेरिकल्स में तो आप फार्मूला लगाकर डायरेक्ट आंसर फाइंड कर सकते हैं, लेकिन इसमें जब तक कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा तब तक हम लोग से इसका आंसर फाइंड नहीं हो सकता है। तब निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? तो ध्वनि का तरत्व यानी पिच उसका वो अधिकतम अभिलक्षण है जिसके द्वारा हम साधारणतः पुरुष स्वर तथा स्त्री स्वर के बीच भेद कर सकते हैं। सेकेंड है ध्वनि की प्रबलता इसकी आवृत्ति से संबंधित होती है। सी नंबर है किसी संगत संगीतमय ध्वनि में कुछ ऐसी सुनिश्चित आवृत्तियां होती हैं जो साधारण तथा मूल आवृत्ति के संनादी होती होती है। और डी नंबर है किसी विशिष्ट सांगीतिक ध्वनि की ध्वनि गुणता ध्वनि तरंग के तरंग के रूप में संबंधित होती है। तो देखिए जो सिक्स नंबर का हम लोग का जो आंसर होगा वो होगा बी, ध्वनि की जो प्रबलता होती है उसकी आवृत्ति से संबंधित होती है। तो इस तो इसका जो बोल रहा है कि इसमें से कौन सा करेक्ट मतलब नहीं है सेंटेंस, तो इसका करेक्ट सेंटेंस जो बी है वो नहीं है, क्योंकि ध्वनि की प्रबलता उसकी आवृत्ति से संबंधित होती है, जो कि ये गलत है, नहीं होती है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी, यानी ध्वनि की प्रबलता इसकी आवृत्ति से संबंधित होती है। ये आपका जो स्टेटमेंट है वो रॉन्ग है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं seven number question. Seven number question में देखिए बोला एक कण दो सेंटीमीटर के आयाम के साथ रेखीय सरल आवर्त गति करता है। जब कण माध्य स्थिति से एक सेंटीमीटर पर है तो वेग और त्वरण के परिमाण समान है, तब इसका आवर्तकाल क्या होगा? तो इसका आवर्तकाल बताना है। तो देखिए हम लोग को सबसे पहले बोल रहा है, सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो ए है, जो हम लोग का ए दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे कण का दो सेंटीमीटर सेंटीमीटर के आयाम है, तो यानी ए जो हम लोग को दिया है दो सेंटीमीटर दिया है, और जो इसका एक्स है वो दिया है वन सेंटीमीटर, वन सेंटीमीटर दिया है, और ए दिया है दो सेंटीमीटर, यानी आयाम इसका दो सेंटीमीटर दिया है और एक्स दिया है वन सेंटीमीटर। और वो बोल रहा है कि भी जो है यानी भी का मैग्नीट्यूड और ए का मैग्नीट्यूड यानी इक्वल है। जब कण स्थिति माध्य स्थिति से एक सेंटीमीटर पर है तो वेग और त्वरण के परिमाण समान है, तब इसका आवर्तकाल क्या है? तो भी और ए का जो परिमाण समान है हम, हम लोग को पता है भी बराबर होता है omega root under A square minus X square, और ए हम लोग को पता है ए बराबर होता है ओमेगा स्क्वायर एक्स, हम लोग को पता है। तो बोल रहा है कि जो ओमेगा स्क्वायर एक्स, तो बोल रहा है कि भी और ए का जो मैग्नीट्यूड है वो क्या है, इक्वल है। तो इक्वल है तो हम लोग दोनों को भी और ए को बराबर कर देंगे। देखिए जब भी और ए को जब हम लोग बराबर करेंगे तो भी का जो है भी हम लोग का हो जाएगा यहाँ पे देखिए root under omega A square minus X square, और जो ए का मान था एक्सेलरेशन का उसको बराबर करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा ओमेगा स्क्वायर एक्स। तो देखिए ओमेगा से एक ओमेगा हम लोग काट देंगे, एक ओमेगा से एक ओमेगा कट गया, तो एक ओमेगा बराबर root under A square minus X square, और यहाँ पे हम लोग का जो बचा ओमेगा बराबर A square minus X square, यहाँ पर एक्स है, ओमेगा एक्स बर, ओमेगा एक्स बराबर A square minus X square यानी रूट में। तो फिर हम लोग इसको जब रूट हटाएंगे तो इधर एक्स स्क्वायर, जब रूट हम लोग हटाएंगे तो X square omega square equal to A square minus X square होगा। देखिए ये इसका अलग है, एक्स स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर बराबर A square minus X square. तो हम लोग को आवर्तकाल फाइंड करना है तो ओमेगा स्क्वायर हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, ओमेगा स्क्वायर बराबर A square minus X square by X square, ऐसा हम लोग लिख सकते हैं। तब देखिए अब यहाँ से हम लोग देखेंगे, देखिए यहाँ पे इसको इधर बता, बताया जा रहा है, यहाँ पर देखिए ओमेगा हम लोग यहाँ पे इसका A square minus x square, जब दोनों को अलग अलग करेंगे तो माइनस वन आएगा, यहाँ पे रूट चढ़ जाएगा और यहाँ पे ओमेगा बराबर इसका रूट कर दिए a square minus a square बटा x square minus one root में। अब ए स्क्वायर और एक्स स्क्वायर का मान, मान रख देंगे तो हमें हम लोग का टी का मान यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ से हम लोग फिर एक बार स्टार्ट देखते हैं। हम लोग का जो आया था ओमेगा बराबर रूट अंडर ए स्क्वायर बटा x square minus one, x square से एक्स स्क्वायर ऊपर काट देंगे तो वन बचेगा। ए का मान देखिए हम लोग सेंटीमीटर को सेंटीमीटर में रहने देंगे, मीटर में चेंज नहीं करेंगे, क्योंकि देखिए एक जो आयाम है उसको सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करेंगे और एक्स जो है यहाँ पे उसको भी सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करेंगे तो दोनों ऊपर नीचे कट जाएगा, तो इसको चेंज करने का कोई आवश्यकता नहीं है। तो ए स्क्वायर है तो इसका टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर सेंटीमीटर हो जाएगा और नीचे वन का स्क्वायर करेंगे तो वन हो जाएगा और यहाँ पे वन बचेगा। देखिए यहाँ पे ओमेगा है तो हम मान ओमेगा का मान फाइंड करेंगे तो यहाँ पे रूट थ्री आएगा, यहाँ पे रूट थ्री आ गया। और ओमेगा को पता है कि हम लोग लिख सकते हैं two pi by T, two pi by T equal to root three. तो टी का मान हम लोग को निकालना है, तो टी का मान जब हम निकालेंगे तो टी बराबर हो जाएगा हम लोग का two pi by root three. तो इसका जो आंसर होगा हम लोग का ए नंबर होगा। तो इसका जो आंसर करेक्ट होगा वो होगा A, two pi by root three second. तो बोल रहा है कि देखिए सबसे पहले हम लोग भी और ए का जो फार्मूला होता है दोनों को इक्वल करेंगे, वहाँ से हम लोग को ओमेगा का मान निकालेंगे। ओमेगा का मान निकालने के बाद देखिए यहाँ पे ए स्क्वायर बटा एक्स स्क्वायर को चेंज नहीं करेंगे, क्योंकि अगर चेंज भी करेंगे तो दोनों कट जाएगा, तो हम लोग चेंज नहीं करेंगे क्योंकि दोनों बटा में है तो दोनों कट जाएगा, तो चेंज नहीं करेंगे, इसको मान निकाल लेंगे और टी का मान निकाल देंगे, तो इसका आंसर जो आएगा two pi by root three second. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ए। आप भी इसको ट्राई कीजिएगा, खुद से सॉल्व कीजिएगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं एट नंबर क्वेश्चन। जब कोई प्रकाश किरण कांच की सीली यानी स्लैब में प्रवेश करती है तो इसकी आवृत्ति केवल आवृत्ति बदलती है, आवृत्ति और वेग बदलते हैं, आवृत्ति नहीं बदलते हैं, या आवृत्ति और तरंगदैर्ध्य बदलते हैं। तो इसका जो आंसर होगा देखिए ये बहुत सारे बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसका आवृत्ति में कोई बदलाव नहीं होता है, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सी। जब कोई प्रकाश किरण कांच की सीली में प्रवेश करती है तो इसकी आवृत्ति नहीं बदलती है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन। एक गेंद धरातल से 25.2 मीटर प्रति सेकंड की चाल से सीधे ऊपर की ओर तरफ फेंकी गई है। गेंद अपनी यात्रा के उच्चतम बिंदु पर कितने समय में पहुंचेंगे? तो यात्रा के उच्चतम बिंदु पर पूछ रहा है, तो हम लोग को पता है कि टी बराबर होता है two u sine theta upon g, हम लोग को पता है। लेकिन यहाँ पे पूछ रहा है कि सिर्फ ये जो फॉर्मूला था टी बराबर two u sine theta upon g, यानी ये जो यहाँ टाइम फाइंड करता है, ये जो उड्डयन का टाइम ऑफ फ्लाइट फाइंड करता है, ये दोनों का फाइंड करता है, यानी नीचे जाने का और ऊपर जाने का फाइंड करता है, नीचे से ऊपर जाने का, ऊपर से नीचे आने का, यानी दोनों का फाइंड करता है। और हम लोग सिर्फ ऊपर जाने का पूछ रहे हैं तो टी बराबर हम सीधा फॉर्मूला लाएंगे u sine theta upon g, सिर्फ हम लोग को ऊपर जाने का पूछ रहा है। तो देखिए थीटा यहाँ पर 90 डिग्री हो जाएगा क्योंकि ऊर्ध्वाधर ऊपर फेंका गया है, ऊपर की ओर फेंका गया है तो थीटा 90 हो गया। यू का मान दिया है 25.2 मीटर और जी का मान दिया है 9, जी का मान हम लोग को पता है 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। तो जब इसे हम लोग डिवाइड करेंगे तो इसको डिवाइड करने के बाद देखिए यहाँ से जब हम लोग का डिवाइड करेंगे तो यहाँ से जो आंसर आएगा 2.57। आप इसे डिवाइड कीजिएगा, डिवाइड करने से इसका जो आंसर आएगा तो इसका जो आएगा वो होगा 2.57। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका सी, 2.57 सेकेंड। <clears throat> नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं 10 नंबर क्वेश्चन, एक किलोवाट घंटा किसके बराबर होता है? तो एक किलोवाट घंटा किसके बराबर होगा? ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा? तो देखिए यहाँ पे जो हम लोग का, देखिए हम लोग का यहाँ पे जो होगा एक किलोवाट घंटा किसके बराबर होता है, तो इसका होगा बी नंबर राइट। हम लोग को पता है thirty six into ten to the power five joule होता है, तो इसका इसीलिए इसका जो आंसर होगा वो होगा बी। देखिए एक किलोवाट, एक किलोवाट घंटा, देखिए हम लोग इसे आप आराम से फाइंड कर सकते हैं। एक किलोवाट घंटा बोले तो घंटा को हम लोग सेकेंड में चेंज करेंगे, छत्तीस गुने छत्तीस यानी सिक्सटी इंटू सिक्सटी इंटू घंटा, किलो, किलो को चेंज करेंगे दस के पावर तीन यानी एक हज़ार से हम लोग गुना कर देंगे तो इसका यही इसको हम लोग जब इंटू करते हैं तो इसका जो मान आता है वो आएगा छत्तीस into ten to the power five joule. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन। देखिए इलेवन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, जब ध्वनि तरंग किसी माध्यम से होकर संचरित होती है तो कौन सी भौतिक राशि, कौन सी जो भौतिक राशि है वो आ, कौन सी भौतिक राशि परागत होती है यानी ट्रांसफर होती है? केवल द्रव्य, केवल ऊर्जा, ऊर्जा और द्रव्य दोनों, ऊर्जा संवेग और द्रव्य। तो इसमें जो आंसर होगा वो होगा बी। जब ध्वनि ट्रांसफर होती है तो उसके साथ केवल ऊर्जा ही ट्रांसफर होता है, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी। देखिए सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद कर लेना है या इसको समझ लेना है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन, दाब एक अदिश राशि है क्योंकि, दाब एक अदिश राशि है क्योंकि यह बल का क्षेत्रफल के साथ अनुपात है, अनुपात आए हैं तथा बल और क्षेत्रफल दोनों सदिश राशि है। यह बल के परिमाण का क्षेत्रफल के साथ अनुपात है, यह बल क्षेत्रफल के अभिलंबवत के घटक का क्षेत्रफल के साथ अनुपात है, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ए, यह बल का क्षेत्रफल के साथ अनुपात आए हैं तथा बल और क्षेत्रफल दोनों सदिश राशि है। हम लोग को पता है कि दाब बराबर होता है बल बटा क्षेत्रफल, तो बल जो है वो भी सदिश राशि है और जो एरिया है वो भी सदिश राशि है, इसलिए इसका जो आंसर होगा, सदिश में सदिश से हम लोग भाग देते हैं तो वो अदिश होता है, इसलिए इसका जो आंसर होगा वो होगा ए। थर्टी नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, एक व्यक्ति अपने चश्मे के बिना अखबार नहीं पढ़ सकता है, यानी जो जब उसके पास चश्मा नहीं है तो वह अखबार नहीं पढ़ सकता है, तो उसके किससे प्रेरित होने की अधिकता अधिक संभावना है। तो देखिए ये यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजिंग होगा, लेकिन यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा सी होगा, अबिंदुकता, क्योंकि ये NDA का क्वेश्चन है और NDA का आंसर है तो आंसर तो गलत देगा नहीं। एक व्यक्ति अपने चश्मे के बिना अखबार नहीं पढ़ सकता है, उसके किससे पीड़ित होने की अधिक संभावना है, तो उसके अबिंदुकता, जो ज़रा अबिंदुकता है वही होगा। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सी। हम लोग क्या कर देंगे, दीर्घ दृष्टि कर दीर्घ दृष्टि कर देंगे, क्योंकि हम लोग को पता, हम लोग सोचेंगे कि पास की वस्तु को नहीं देख पा रहा है, यानी अखबार पढ़ने में उसको अखबार नहीं पढ़ पा रहा है, तो इसलिए उसको दीर्घ दृष्टि दोष होगा। लेकिन यहाँ पे जो एक व्यक्ति अपने चश्मा के बिना अखबार नहीं पढ़ सकता है, उसके किससे पीड़ित होने की संभावना है, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सी, अबिंदुकता। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं forty number question. Forty number question बोल रहा है, समुद्र तल पर जब कोई भूमध्य रेखा से दोनों में से किसी भी ध्रुव की ओर जाता है तो मुक्त पतन त्वरण जी बढ़ता जाता है, तो इसका क्या कारण है? तो देखिए इसका जब कारण है कि जो आपको पता है भूमध्य रेखा पर यानी इक्वेटर पे जो इक्वेटर है और जो पोल है, इक्वेटर पे जाने पर इक्कीस किलोमीटर अधिक है। इक्वेटर जाएँ, इक्वेटर पे जाएंगे तो वहाँ पे उसकी दूरी बढ़ जाता है और पोल पर जाते हैं तो उसका दूरी कम हो जाता है। तो इसका जो होगा आंसर वो होगा सी। पृथ्वी लगभग एक दीर्घवृत्त है जिसमें भूमध्य रेखीय त्रिज्या इसकी ध्रुवीय त्रिज्या की अपेक्षा इक्कीस किलोमीटर अधिक है, यानी भूमध्य रेखा ध्रुव के अनुसार, ध्रुव के अकॉर्डिंग इक्कीस किलोमीटर अधिक है। यहाँ इसलिए यहाँ पे जो त्वरण है भूमध्य रेखा पर इसका गुरुत्वीय त्वरण कम होता है और इसका पोल पे अधिक होता है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा सी। आप लोग पता है जी बराबर जी एम बटा आर स्क्वायर होता है, तो जहाँ पे आर अधिक होगा तो वहाँ पे जी कम होगा, जहाँ आर कम होगा वहाँ पे जी अधिक होगा, तो इसलिए इसका जो आंसर होगा वो होगा सी। पृथ्वी लगभग एक दीर्घवृत्त है जिसमें भूमध्य जिसमें भूमध्य रेखीय त्रिज्या इसके त्रिज्या ध्रुवीय त्रिज्या की अपेक्षा इक्कीस किलोमीटर अधिक है। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो इसमें से देखिए कौन सा सही है हम लोग, तो चलिए हम लोग पढ़ते हैं। किसी कमानीदार तुला द्वारा किए गए द्रव्यमान का माप उस स्थान पर सही होता है जहां के लिए उस कमानीदार तुला का अंश शोधन किया गया है। दूसरा है, किसी कमानीदार तुला द्वारा लिए गए द्रव्यमान का माप सभी स्थानों पर सही होता है। किसी कमानीदार तुला द्वारा लिए गए द्रव्यमान का माप उन स्थानों पर सही होता है जहां गुरुत्वीय त्वरण का स्थान के गुरुत्वीय त्वरण के समान हो, जहां कमानीदार तुला का असंशोधन किया गया हो, या डी नंबर होगा किसी कमानीदार तुला का उपयोग द्रव्यमान मापने के लिए किसी भी स्थान पर नहीं किया जा सकता है। किसी कमानीदार तुला का उपयोग द्रव्यमान मापने के लिए किसी भी स्थान पर नहीं किया जा सकता। ये जो आंसर होगा वो होगा डी सही है, क्योंकि कोई भी कमानीदार तुला होगा कहीं जी ज़्यादा होता है कहीं जी कम होता है, तो उसके अकॉर्डिंग जो बोल रहा है आंसर जो होगा वो होगा डी। किसी भी कमानीदार तुला का उपयोग द्रव्यमान मापने के लिए किसी भी स्थान पर नहीं किया जा सकता, क्योंकि धरती जब हम लोग पृथ्वी पर करेंगे तो इसका कमानीदार तुला का मान अलग होगा, और जब हम लोग चाँद पर जाएंगे तो उसका अलग होगा, मतलब जहाँ जाएंगे सब जगह अलग अलग चेंज होगा। तो इसलिए यहाँ पे जो बोल रहा है आंसर जो होगा वो आपका डी होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं sixty number question. Sixty number question बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक कॉन्टैक्ट बल नहीं है, यानी संस्पर्श बल नहीं है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा गुरुत्वाकर्षण बल। गुरुत्वाकर्षण बल जो होता है वो कॉन्टैक्ट में नहीं होता है, तो इसका इसलिए जो आंसर होगा वो होगा बी, क्योंकि धक्का वाला को पता है धक्का बल तभी होगा जब हम किसी को धक्का देंगे, यानी यहाँ पे कांटेक्ट में रहेंगे। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी। घर्षण बल भी कांटेक्ट के अनुसार आता है, विकृति बल भी होता है, लेकिन जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो कांटेक्ट के थ्रू नहीं होता है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सेवेंटी नंबर क्वेश्चन कि जब एक किलोग्राम द्रव्यमान जो मुक्त संचलन कर सकता है पर एक न्यूटन का बल का प्रयोग किया जाता है तो वह पिंड बल की दिशा में है। तो वो बल, वह पिंड बल की हम लोग को पता है F equal to M A, ये तो बहुत आसान है। एफ दिया वन दिया है, एम दिया है वन, और ए हम लोग को निकाल देंगे तो ए निकलेगा वन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। यहाँ पर देखिए वन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के त्वरण से चलेगा, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी। तो वह पिंड बल की दिशा में वन मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के त्वरण से चलेगा, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी। देखिए कैसे NDA क्वेश्चन जो है वो लैंग्वेज में घुमाता है। ये सारे NDA क्वेश्चन है, NDA का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, और सारे NDA का क्वेश्चन यहाँ पे कराए जाएंगे। और जो भी एक्स वाई ग्रुप में और X S S R double A में क्वेश्चन आए हुए हैं वो भी सारे कराए जाएंगे। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं एट्टी नंबर क्वेश्चन। नेक्स्ट बोला निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है। आवेश की इकाई एम्पियर सेकेंड है, ये सही है, ये तो सही है। डेबाई डेबाई द्विध्रुव आघूर्ण की इकाई है, ये भी सही है। लंबाई और अनुप्रस्थ परिच्छेद क्षेत्रफल ए के ए के एक तार की प्रतिरोधकता और दोनों पर निर्भर होती है। और डी जो है द्रव्यमान एम किलोग्राम और आवेश ई कूलाम के किसी इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा उसे भी वोल्ट के विभवांतर से होकर त्वरित करने पर ई इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा जूल होती है। तो इसका जो आंसर तो ये तो ए बी डी सही है, लेकिन जो सी है वो गलत है। लंबाई और अनुप्रस्थ काट परिच्छेद क्षेत्रफल ए के एक तार की प्रतिरोधकता और दोनों पर निर्भर करती है। हम लोग को पता है रो बराबर आर ए बटा एल, आर ए बटा एल होता है, रो बराबर आर ए बटा एल होता है। तो लंबाई और अनुप्रस्थ परिच्छेद क्षेत्रफल ए के एक तार की प्रतिरोधकता दोनों पर निर्भर करती है। ये जो है वो गलत बोल रहा है, तो इसका जो आंसर जो है इनकरेक्ट है वो होगा सी। देखिए NDA में ऐसे ही दिया हुआ है, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है सारे ऐसे ही दिए हैं, सारे आपको ऐसे ही कराया जा रहा है सेम टू सेम, जो कि आपको कोई कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन हम लोग का जो 90 नंबर क्वेश्चन है, यदि किसी निकाय की दी गई ऊष्मा 35 जूल है, देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस तरह पूछे जाते हैं। यदि किसी निकाय की दी गई ऊष्मा 35 जूल है और निकाय द्वारा संपन्न कार्य माइनस फिफ्टीन जूल है तो आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन होगा। तो हम लोग को पता है डेल क्यू बराबर होता है, डेल क्यू बराबर होता है D U plus W, D U यानी आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन और किया गया कार्य। तो हम लोग को देखिए किसी निकाय में दी गई उसमें 35 जूल दिया हुआ है और निकाय द्वारा संपन्न कार्य माइनस फिफ्टीन जूल है, संपन्न कार्य माइनस फिफ्टी जूल है और हम लोग को डी you find करना है। तो जब दोनों का ऐड करेंगे तो यहाँ पर हम लोग का आंतरिक ऊर्जा डी यू हम लोग का जो फाइंड होगा वो होगा फिफ्टी जूल। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ए। लेकिन देखिए यहाँ अगर यहाँ पे निकाय पर संपन्न कार्य, यहाँ पर निकाय द्वारा बोला और निकाय पर होता है तो यहाँ पर माइनस फिफ्टी जूल हो जाता है, लेकिन यहाँ पर बोला निकाय द्वारा काम हो रहा है, निकाय द्वारा काम हो रहा है, इसलिए यहाँ पर डेल क्यू बराबर डी यू प्लस डब्ल्यू होगा। और जब हम लोग उसको, जब हम लोग यहाँ पर thirty five joule equal to minus fifteen plus हम लोग डी you find करेंगे तो डी यू का मान हम लोग निकालेंगे तो यहाँ पे फिफ्टी जूल आ जाएगा। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ए। हम लोग ट्वेंटी नंबर लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोई महिला किसी समतल दर्पण के सामने इससे एक मीटर की दूरी पर खड़ी है, वह दर्पण की ओर साठ सेंटीमीटर चलती है। अब इस महिला से उसके प्रतिबिंब की दूरी क्या है? तो देखिए यहाँ पे बोल रहा है एक महिला किसी समतल दर्पण के सामने समान एक इससे इसमें एक मीटर की दूरी पर खड़ी है, यानी कोई समतल दर्पण है उसमें एक मीटर की दूरी पर खड़ी है। तो बोले वो दर्पण की ओर साठ सेंटीमीटर चलती है, यानी साठ सेंटीमीटर चली तो यहाँ पर उसका जो साठ सेंटीमीटर चली तो हम लोग का पता है कि वो एक मीटर की दूरी पर खड़ी है, तो साठ सेंटीमीटर चल दी तो इसका कितनी दूरी होगा, वन, हम लोग मान लीजिए वन मीटर है और साठ सेंटीमीटर में से हम लोग एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर तो हम लोग को पता है, और बोल रहा है कि इसमें साठ सेंटीमीटर यहाँ से चल दी तो साठ सेंटीमीटर चल दी तो वो दर्पण से कितनी दूर है, तो साठ में हम हंड्रेड में से साठ माइनस करेंगे तो फोर्टी सेंटीमीटर, यानी जो दर्पण से वो फोर्टी सेंटीमीटर क्या है दूर है। तो बोल रहा है कि फोर्टी सेंटीमीटर यहाँ पे दूर है तो इसका प्रतिबिंब भी तो फोर्टी सेंटीमीटर दूर ही बनेगा। तो बोल रहा है, लेकिन यहाँ पे कुछ क्वेश्चन यहाँ पे घुमाया गया है कि कोई महिला किसी समतल दर्पण के सामान सामान इसमें एक मीटर की दूरी पर खड़ी है, वह दर्पण की ओर साठ सेंटीमीटर चली तो साठ सेंटीमीटर चली तो दर्पण से इसकी दूरी फोर्टी सेंटीमीटर हो गया। अब इस महिला से उसके प्रतिबिंब की दूरी, लेकिन यहाँ पे पूछ रहा है तो देखिए समतल दर्पण में आप जितनी दूरी रहेंगे उतना ही दूरी प्रतिबिंब बनता है। तो यहाँ पे फोर्टी सेंटीमीटर है तो फोर्टी सेंटीमीटर दूरी ही इसका प्रतिबिंब बनेगा। लेकिन यहाँ पे बोल रहा है कि महिला से उसकी दूरी प्रतिबिंब की दूरी कितनी होगी, यानी हम लोग का यहाँ से दूरी फाइंड कर रहा है बोलने के लिए।
बोल रहा है हम लोग का यहाँ से इसका यहाँ तक दूरी कितना होगा, यानी जहाँ से महिला खड़ी है वहाँ से उसकी प्रतिबिंब की दूरी कितनी होगी। तो इसका जो प्रतिबिंब की दूरी होगा यहाँ पे है फोर्टी सेंटीमीटर और यहाँ पे प्रतिबिंब बनेगा फोर्टी सेंटीमीटर, तो दोनों को जब ऐड करेंगे तो एटी सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा बी। देखिए यहाँ पे कितने बहुत अच्छी तरह से क्वेश्चन घुमाया गया है, बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए कोई महिला किसी समतल दर्पण के सामने एक मीटर की दूरी पर खड़ी है, वह दर्पण की ओर साठ सेंटीमीटर चलती है। अब इस महिला की उसके प्रतिबिंब की दूरी दर्पण की मोटाई की अपेक्षा करते हुए क्या होगा, तो इसका हम लोग का आंसर मिल गया कि वो इतना सेंटीमीटर चलती है तो उसमें से माइनस कर देंगे, और जितना समतल दर्पण में जितना दूर प्रतिबिंब बनता है उतना ही दूरी, जितना दूरी वस्तु रखा जाता है उतना ही दूरी प्रतिबिंब बनता है। तो इसका जो आंसर हो गया वो होगा बी। देखिए यहाँ पे यह इस mock test twenty number question समाप्त हो गया, Mock Test भी आपका समाप्त हो गया। देखिए अगर इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए, क्योंकि यहाँ पे देखिए सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराया जा रहा है। यहाँ पे सारे English का, Physics का टॉपिक वाइज भी चल रहा है, वोकेबलरी भी चल रहा है, सब कुछ यहाँ पे कराए जाएंगे। तो चलिए यहाँ पे हम लोग का वीडियो हुआ समाप्त। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।